मानिय तक मैं हो दाया पीड़ी दरपीड़ी चला आ रहा ये अविश्वास ये कॉंग्रेस की फित्रत है कॉंग्रेस ने देश में अस्तीरता फ्राने के लिए अब इस्वास प्रस्ताव की सेमयधानी के वर्षा का दुरुपयोग किया हमें अखमार में पढ़ा कि अब इस्वास प्रस्ताव की श्विकृति के तुरंत बाहाद बयान दिया गया कौन कहता है हमारे पास नंबर नहीं है यह हंकार देखिए मैं इस सदन को याद कराना चाहता हूँ 1999 राष्ट बती भवन के सामने खड़े हो करके दावा किया गया था हमारे पास तो तू सेविंती तू की संख्या है और हमारे साथ और भी जुड़ने वाले है टू सेविंती तू पुरे देश में और अटल जी की सरकार को सिर्फ एक वोट से गिरा दिया लेकिन खुद जो टू सेविंती तू का दावा किया था वो खोखला निकला और तेरा महिनों में देश को चुनाव के अंदर जाना पड़ाओ चुनाव थोपे गए देश पर मान्य अतिक्ष महोद है आज फिर एक स्थिर जना देश उसको अस्थिर करने के लिए खेल खेले जा रहे है राजनितिक अस्थिर्ता के द्वारा अपनी स्वार्थ सिद्धी करना एक कॉंग्रेस की फित्रत रही है 1979 में किसान नेता माटी के लाव चौदरी चरंसी जी को पहले समर्थन का ब्रम दिया और फिर वापिस ले लिया एक किसान एक कामगार का इससे बड़ा अपमान क्या हो सकता है चंदर सेखर जी का भी उसी तरह अपनान मोडे सोपरेंडी बही था पहले सयोग की रस्सी फैंको और फिर दोके से उसे वापिस ठीचो यही खेल चलता रहा यही फर्मूला 1997 में फिर अपनाया गया पहले देव गोडा जी को पहले आदरिया देव गोडा जी को अप्मानित किया गया और फिर इंद्र कुमार गुलजराल जी की बारी आई क्या देव गोडा जी हो क्या मुलायम सिंह यादा हो कौन भूल सकता है कांग्रेस ने इन लोगों के साथ क्या किया जमीन से उठे अपने स्रम के लोगों के रुदे में जगा बनाने वालों के जननेता के रुप में उभरे हुए कि उन्होंने उन नेताओं को उन दलों को कंग्रेस ने चला है और बार बार देश को अस्थीरता में धकालने का पाप किया है कैसे कंग्रेस ने अपनी सरकार बचाने के लिए दो दो बार विश्वास को खरीदने का प्रयास किया बोड के बढ़ने नोट ये खेल कौन नहीं जानता